खंडो खोशना हिंदुस्तान जवान है ठांतिरंगा करो Gill करोव होशना हिंदुस्तान गतिमान है इंडुस्तान पिस्टॉल से तेजस विमान तक ड्रोन से मंगल यान तक आत्म निरभरता के नए कीर्थिमान गड़ता न्यू इंडिया अथियारों के साथ साथ विचारों की वो आत्म निर्भरता जिसकी आत्मा वसुधैव कुटुम्बकम में नहीं थै नए भारत के सुर्योदे की छटा को अद्भूत आकरतियों द्वारा क्षितिच पर सजाते हमारे युबाउं की ड्रोन्स अमरित महुत सब में राइसीना की पहाड़ी उपर नया इतिहास रचते हमारे पूर्टा सुदेशी ड्रोन्स आईए स्वाकत करते हैं हमारे नन्धे जगमगाते जादुगरों के करिश्मे का शौर्य और पराक्रम का के सर्या रंग शांती सोहार्द्र अमन का श्वेत वर्ण उर्वर्ता पवित्रता सम्रिधि की हरित ज्युति ये तीनों जैसे ही एक साथ आते हैं हर भारतिय के मन में एक जलतरंग सी बज़ उठती है फिर चाहे वो भारतवासी दुनिया के किसी भी कोने में क्यों न बस्ता हो भारत ने तो सदा से सारे संसार को अपना परिवार माना है तब ही तो हजारों वर्षों पहले हमारे रिशियों ने कहा था वसुधैव कुटुम्बकम अगर हम विश्व की विभिन पुरातन संस्कृतियों के इतिहास को देखे तो पाएंगे कुछ खास है कि हस्ती मिटती नहीं हमारी सदियों रहा है दुश्मन दोए जमा हमारा सारे जहां से अच्छा हिंदोस्ता हमारा पर एक देश होता क्या है क्या केवल एक भूखन जमीन का एक टुकड़ा या उस देश में बसे लोग उनकी सभ्यता संस्कृति संसकार उनके मूल्य और विश्वास अगर हम भारत के मूल तत्व को खोजे तो मिलता है सत्य, अहिंसा, प्रेन, सहिश्नुता, सवहार्द्र, साहस और सत्याग्र है तब ही तो यदि कोई एक व्यक्ति हमारे भारत का प्रतिन धित्व करता है तो वे हैं हमारे राश्ट्रुपिता, हमारे बापू महात्मा गांधी जिनके बारे में महान वग्याने काइंस्टीन ने कहा था आने वाली नसले इस बात पर विश्वास ही नहीं करेंगी कि महात्मा गांधी जैसा कोई हाड मास का मानव सच मुझ कभी था राश्ट्रुपिता महात्मा गांधी में अहिंसा और सत्याग्रह से आजादी की लड़ाई लड़ी तो देश के कोने कोने में आजादी के अंगिनत दिवानों ने प्रांतिकारियों ने आजादी का अलख जगाया उनके साहस त्याग और बलिदान से जिस स्वतंत्र राश्ट्र का जन्म हुआ उस भारत गणराज्य की रक्षा करते हुए हमारी तीनों सशस्त्र सेनाओ के जवानों ने भी कुर्बानिया दी है उन्ही बलिदानों को नमन करने के लिए चिर रिणी राश्ट्र ने बनाया है राश्ट्रिय समर्समारक जहां आजादी से अब तक शहीद हुए हर जवान का नाम प्रस्तर पर उकेरा गया है बीच में स्थित हैं अमर चक्र, वीर्टा चक्र, त्याग चक्र वर रक्षक चक्र नाम के चार चक्र जिनके उपर शान से खड़ा है एक विज़य स्तंब जिसके अंदर दिन राज जलती रहती है एक अखंड अमर जवान जियोती सीमाव पर सुरक्षा के साथ ही आज भारत का सामर्थ्य हर क्षेत्र में लगातार बढ़ रहा है और एक नए भारत आत्म निर्भर भारत का उदय हो रहा है आज कोटी कोटी भारतवासी देश को आत्म निर्भर बनाने के लिए सबका प्रयास के मंत्र के साथ अपना योगदान दे रहे है अब वैक्सीन से वायूयान तक तमदार रोकेटों से युद्ध पोतों तक खेती से उद्यम तक शिक्षा से कारुबार तक हमारे वैज्ञानिक विशेशग्य नमाचार करता अपनी असीम क्षमता के उपयोग से देश में नित नई समाधान दे कर लोगों का जीवन आसान बना रहे है आज हमारा देश एक स्वतंत्र राष्ट होने के 75 साल पूरे कर अपने अम्रित वर्ष में प्रवेश कर चुका है ये आजादी का अम्रित महोत्सव हम सब के लिए एक अनुष्ठान का महोर्त है 75 वर्षों में सारी कठिनाईयों के बावजूद जो दूरियां हमने नापी है जो उचाईयां हमने चुई है आज उनका उल्लास पूर्ण उत्सव भी हमें मनाना है और आगे एक नए इंडिया को बनाने के लिए नई उपलब्धियों, सफलताओं, योजनाओं का संकल्प भी हमें उठाना है इस अनूठे, अनूखे, अन्मोल, अनंत सफर में अगर कोई हमारा सहारा है, हमारा धुरुवतारा है हमारा कुतबनमा, हमारा प्रकाश स्तंग, हमारा आलोकित आकाश दीप है तो वो है हमारा तिरंगा, जिसके तीन रंग सदा हमें प्रोग साहित करते अनेकता में एकता का सबक सिखाते और देश प्रेम में सदा तत पर सदा आगे रहने का मार्ग दिखाते है आज आईए हम सब मिलकर फिर से अपने राश्ट्र धवज को प्रणाम करें और शपत ले अपने देश के लिए कुछ कर गुजरने की बंदन करें हम सब अपनी भारत मां का और एक समवेद स्वर में कहें बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम बंदे मातरम का प्रण आईए हमें झील झील प्राइए हमें आईए हम झाल लूट याँ बंदे मातरम झाल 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 कर दोपाइबंगे! कर दो, कर दो, कर दो, कर दो! कर दो, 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 क बंगर बंगरे नहीं नहीं और रहींगा और रहीं है